जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छी होंगी, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि साल का आखिरी प्रदोष 21 दिसंबर को पड़ रहा है। इस दिन इतने शुभ महायोग बन रहे हैं। अगर आपके बच्चे के जीवन में विवाह संबंधी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें अगर कुछ भी आ रही हैं, बहुत सारी समस्या हैं विवाह को लेके, बच्चों के संजोग नहीं बन पा रहे विवाह के और आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थिर वास नहीं है, तो आखिरी साल का आखिरी जो प्रदोष है वो भी बुधवार के दिन पड़ रहा है, बुध प्रदोष। तो आप इस दिन भगवान शिव को प्रसन्न कर अपने जीवन की हर समस्या का समाधान पा सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि इस बारी मासिक शिवरात्रि भी उसी दिन है और बुधवार का दिन है और उस दिन प्रदोष व्रत भी है। तो कितने शुभ योग हैं, स्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग। तो आपने एक अमृत कलश की स्थापना करनी है। अमृत कलश में आप क्या क्या लेंगे, आपने एक लोटा जल लेना है, उसमें आप थोड़ी सी गंगा जल की बूंदें अवश्य डालेंगे, इत्र डालेंगे, गुड़ डालेंगे आप, और गुड़ डाल के फिर उसको जल को बना लेंगे, थोड़ा सा केसर अवश्य डालेंगे। इसलिए कि अगर बच्चों के विवाह की अड़चने, बाधाएं, रुकावटों को दूर करना चाहते हैं, अपने घर में अगर आप धन की वृद्धि करना चाहते हैं, तो इस तरह से आपने एक, एक लोटा जल तैयार कर लेना है। प्रदोष का समय मैं आपको बता दूं, सूर्यास्त के 45 मिनट पहले, सूर्यास्त के 45 मिनट बाद, तो ये जो समय होता है इसी समय पे आपने यह पूजा आराधना करनी है। और आपको इस दिन संभव हो सके तो भगवान शिव का बेलपत्र से जरूर श्रृंगार करें। अगर नहीं कर पा रहे तो एक ही बेलपत्र आप जरूर ले लें, गंगा जल से धो के साफ सुथरा कर लीजिए और केसर को थोड़ा सा भिगो दीजिए, उसमें हल्दी मिला के आप एक पेस्ट बना लीजिए। उस पेस्ट की सहायता से आप इस बेलपत्र के ऊपर ओम लिखें। लिखने के बाद आप आटा गूंदेंगे, आटे में थोड़ा सा आप हल्दी मिला के आटा गूंद लीजिए। पंचमुखी दीपक बनाना है, दीपक में आपने शुद्ध देसी घी डालना है और ये सारी सामग्री लेके आप किसी भी शिव मंदिर चले जाइए। वहां पे आपने इस जल से जो अमृत कलश वाला जल आपने तैयार किया, इससे आप भगवान का अभिषेक करेंगे। आपके बच्चे के विवाह की अड़चने, जो भी बाधाएं रुकावटें वो दूर हो, या आपके घर में धन के आगमन सारे रास्ते बंद हो चुके तो वो शुरू हो जाए। इस तरह से प्रार्थना करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपने इस जल से अभिषेक करना है भगवान शिव का। उसके बाद आपने दीपक प्रज्वलित करना है। दीपक प्रज्वलित करने के बाद आपने वह बेल पत्र अपने हाथ में लेना है, ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है और आपने, आपने अपनी मनोकामना बोलते हुए यह बेलपत्र भगवान शिव को अर्पण करना है। ये उपाय आप करके देखिए, आपके जीवन की कैसी भी समस्या, कोई भी परेशानी वो सारी दूर होगी। बहुत ही छोटा सा अचूक सा ये उपाय, बच्चे अगर अपनी विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करने के लिए उपाय स्वयं करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, उनकी जल्दी से ही विवाह के संजोग बनने लगेंगे। अगर बच्चे किसी कारणवश नहीं करें या कहीं दूर रह रहे हैं तो माता पिता भी ये उपाय बच्चों के लिए कर सकते हैं। बहुत ही सरल, बहुत ही अचूक सा ये उपाय है। जय श्री कृष्णा।